नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, कैसे हैं आप सब। आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ और प्रसन्न होंगे तथा लगातार सीख रहे होंगे। मैं Prem, assistant professor, PSMPG college, geography department, Kannauj, आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel @learngeographywithprem में। दोस्तों, इससे पहले वाले वीडियो में हमने आपसे बात की थी फिशिंग यानी कि मत्स्य पालन की, ठीक है। मत्स्य पालन को प्रभावित करने वाले कारक कौन से कौन से हैं, मत्स्य पालन के लाभ कौन से हैं, भारत में मत्स्य पालन की क्या स्थिति है और कोविड-19 का मत्स्य पालन पर क्या प्रभाव पड़ा है, इसके बारे में हमने चर्चा आपसे की थी, ठीक है दोस्तों। इसके बाद अब हम अगला टॉपिक देखते हैं कि लकड़ी काटना, जिसे हम वानिकी कहते हैं, इंग्लिश में इसे आप lumbering/Logging या Forestry कहते हैं। तो चलिए देखते हैं हम इसके बारे में। लकड़ी काटना यानी कि lumbering, लकड़ी जिसे काष्ठ के रूप में भी जाना जाता है, यानी कि लकड़ी को आप काष्ठ भी कहते हो। एक लकड़ी जिसे लकड़ी उत्पादन की प्रक्रिया के चरण में बीम तथा तख्तों में यहाँ पर संशोधित किया जाता है, ठीक है। इस चित्र के माध्यम से दोस्तों आप देख रहे होंगे कि लकड़ी काटने का काम जो है वो किस प्रकार किया जाता है, ठीक है। इसमें आप देख रहे हैं एक मशीन लकड़ी के लट्ठों को इकट्ठा कर रही है। यहाँ पे भी लकड़ी के लट्ठे हैं बहुत सारे, यहाँ पर भी देख सकते हैं आप। तो इन चित्रों के माध्यम से आप समझ सकते हैं कि लकड़ी काटने का जो काम है वही आपका lumbering कहलाता है, ठीक है। चलिए हम देख लेते हैं कि लकड़ी का उपयोग हमारे वर्तमान समय में किन किन रूपों में होता है। जैसे कागज़ निर्माण के लिए लकड़ी का उपयोग होता है, क्योंकि जो कागज़ की लुगदी होती है, जो कागज़ जिस लुगदी से निर्मित होता है उसके लिए लकड़ी की ही आवश्यकता होती है। फर्नीचर निर्माण के लिए जैसे आपकी चेयर है, मेज़ है, तख्ते हैं, उसके लिए भी लकड़ी की आवश्यकता होती है। ईंधन के लिए भी लकड़ी की आवश्यकता होती है, क्योंकि जो शहर होते हैं वहाँ पे ईंधन की थोड़ी कमी होती है, जिसको लकड़ी काट करके ही पूरा किया जाता है, ठीक है। भवन निर्माण के लिए भी लकड़ी की आवश्यकता होती है, क्योंकि आपने देखा होगा कि भवन जब बनते हैं तो उसके लिए शटरिंग लगाई जाती है और शटरिंग लकड़ी की ही होती है अधिकतर, ठीक है। तो इसके लिए भी आवश्यकता होती है। दोस्तों, प्रबंधन के लिए भी लकड़ी की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि आप देखते हैं कि जब बड़ी बड़ी रैलियां होती हैं बड़े बड़े नेताओं की, तो उसके लिए बांस की बल्लियां लगाई जाती हैं चारों तरफ, तो यानी प्रबंधन के लिए भी लकड़ी की आवश्यकता होती है। विभिन्न उद्योगों में कच्चे माल के रूप में भी लकड़ी का उपयोग होता है, ठीक है। ये आप देख सकते हैं, जैसे कि तीली, जो माचिस की तीली होती है आपकी, वो भी लकड़ी की तनों से ही बनती है, ठीक है। तो कच्चे माल के रूप में भी लकड़ी का उपयोग होता है।
आगे देखते हैं, लकड़ी काटने का अर्थ पैमाने, प्रौद्योगिकी तथा प्रबंधन के संदर्भ में उद्योग का प्रतिनिधित्व करने के लिए बड़े पैमाने पर वृक्षों को काटना, यानी कि लकड़ी काटने का मतलब है वृक्षों को काटना, ठीक है। और यह जो काम है लकड़ी काटने वाला वो समशीतोष्ण क्षेत्रों के साथ प्रमुख रहा है, यानी कि समशीतोष्ण क्षेत्रों में बहुत अधिक होता है, जहाँ क्षेत्रीय परिदृश्य पर हावी वृक्षों की एकल प्रजातियों के साथ शंकुधारी वनों का अधिक विस्तार है। यानी कि समशीतोष्ण क्षेत्र जहाँ पर शंकुधारी पौधे पाए जाते हैं वहाँ पर वृक्ष या लकड़ी काटने का प्रमुख व्यवसाय माना जाता है, ठीक है। यह समशीतोष्ण क्षेत्रों की प्रमुखता के कारण जो निम्न है, यानी कि जो लकड़ी काटने का व्यवसाय है वो समशीतोष्ण क्षेत्रों में ही क्यों होता है, इसके कई सारे कारण हैं जो निम्नलिखित हैं। समशीतोष्ण क्षेत्रों में बड़े क्षेत्र में एकल आवश्यक प्रजाति की उपस्थिति प्रौद्योगिकी को लागू करने के लिए व्यवहार्यता की है, ठीक है। यानी कि समशीतोष्ण क्षेत्र में एक ही प्रजाति के वृक्षों की अधिकता पाई जाती है और उसका नाम है शंकुधारी वृक्ष, ठीक है। व्यवहार्यता की अनुमति देती है, इस प्रकार तीव्रता से अधिक उत्पादन होता है, ठीक है। उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में वर्षा वनों का प्रभुत्व होता है, जहां वृक्ष की प्रजातियों की विविधता तथा घनत्व अधिकतम होता है। यानी कि जो आपका उष्णकटिबंधीय क्षेत्र है वहाँ पे भी वृक्ष हैं, लेकिन वहाँ प्रजातियाँ भी बहुत अधिक हैं, विविधता भी बहुत अधिक है और उनका घनत्व भी बहुत ज़्यादा होता है, जिससे सड़कों का निर्माण करना कठिन हो जाता है तथा प्रौद्योगिकी को लागू करने के लिए आर्थिक व्यवहार्यता प्रदान नहीं करता है, ठीक है। अगला कारण है दोस्तों, समशीतोष्ण क्षेत्रों में मुलायम लकड़ी श्रेष्ठ होती है, ठीक है। मुलायम लकड़ी पाई जाती है, जिसे इसकी चीड़ की लकड़ी, देवदार, यानी कि ये पेड़ है चीड़ की लकड़ी और देवदार, सरल कार्य क्षमता के लिए सबसे अधिक पसंद किया जाता है। जबकि कटिबंधों में कठोर लकड़ी श्रेष्ठ होती है, जिस पर कार्य करना अपेक्षाकृत कठिन होता है। फर्नीचर जैसे कि सागौन और चंदन बनाने के लिए भी पसंद किया जाता है, ठीक है। समशीतोष्ण क्षेत्र जो हैं वो बर्फ से ढके तथा नदियों की धाराओं का प्रभुत्व होने के कारण सरल परिवहन की अनुमति देता है, ठीक है। जाहिर सी बात है दोस्तों, अगर बर्फ़ में किसी चीज़ को आप फिसलाओगे तो उसमें ज़्यादा मेहनत की आवश्यकता नहीं है। अगर इन क्षेत्रों में नदियां हैं तो नदियों में बहाकर भी लट्ठों को एक जगह से दूसरी जगह पर ले जाया जा सकता है, ठीक है। इसलिए यहाँ पर परिवहन की सुविधा होती है। जबकि निम्न उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में नदियों में तीव्र मोड़ होते हैं, उथली गहराई होती है व चट्टानी घाटियाँ होती हैं जो जलमार्गों के माध्यम से परिवहन को कठिन बनाती हैं, ठीक है।
इसके बाद अगला है चौथा कारण कि उष्णकटिबंध में सस्ते श्रम की उपस्थिति भी प्रौद्योगिकी को अपनाने के लिए एक निरुत्साह के रूप में कार्य करती है। ठीक है, यानी कि उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में सस्ता श्रम उपलब्ध नहीं है। इस प्रकार वृक्षारोपण कृषि प्रमुख है, जहां नकदी फसलों को उगाने के लिए विशाल वनों को साफ किया जाता है, जो श्रम प्रदान होते हैं। ठीक है, इसके बाद पांचवा कारण है कि उष्णकटिबंध के निकट भूमि की न्यूनतम प्रति व्यक्ति उपलब्धता फसलों के लिए कई मौसमों से भरपूर उपज को देखते हुए लकड़ी के लिए वृक्ष उगाना आकर्षक नहीं है। ठीक है, क्योंकि इसकी गर्भधारण अवधि अधिक होती है। यानी कि जो उष्णकटिबंधीय क्षेत्र हैं वहाँ पे जो वृक्ष हैं उनको बड़े होने में, यानी कि उगने के बाद बड़े होने में बहुत अधिक वक्त लगता है, जिससे लकड़ी काटने का व्यवसाय कम विकसित हुआ है। छठवां कारण है कि उच्च आर्द्रता है। जो उष्णकटिबंधीय क्षेत्र है वहाँ पर उच्च आर्द्रता है। वर्षा और संबंधित मौसम की गड़बड़ी के साथ उष्णकटिबंध की जलवायु में पक्के आवास को अधिक पसंद किया जाता है, इसलिए लकड़ी की अपेक्षा कम मांग की जाती है। ठीक है, जाहिर सी बात है पक्के आवास बनाए जाएंगे तो लकड़ी से नहीं बनाए जाएंगे, उसके लिए ईंटों की मांग अधिक होगी। नंबर 7 है दोस्तों कि इसके अतिरिक्त वन क्षेत्रों को संरक्षण उपायों के अंतर्गत कवर किया गया है तथा उन्हें काटना अवैध है। यानी कि जो उष्णकटिबंधीय क्षेत्र हैं वहाँ के वन संरक्षित हैं और लकड़ी काटना अवैध है, क्योंकि वे समृद्ध वनस्पतियों और जीवों के लिए निवास स्थान के रूप में कार्य करते हैं। जो उष्णकटिबंध बंधी पर हावी है, आदिवासी जनसंख्या को आजीविका प्रदान करते हैं। जो उष्णकटिबंधीय क्षेत्र हैं वो जीवों के लिए आवास और आदिवासियों के लिए आजीविका प्रदान करते हैं, जैसे गोंद, रंजक, औषधि पौधे जो उद्योग और फार्मास्यूटिकल्स में उपयोग किए जाते हैं। समृद्ध वन उपज के स्रोत हैं ये। ठीक है, इस प्रकार लकड़ी काटना आर्थिक और पारिस्थितिकी रूप से जनसांख्यिकी के लिए अधिक अनुकूल है, जो समशीतोष्ण क्षेत्रों में, उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में उपस्थित हैं। ठीक है, इसके बाद दोस्तों लॉजिंग। लॉजिंग क्या होता है? अभी तो हमने काटना देखा, लकड़ी काटना यानी कि lumbering देखी, अब लॉजिंग देख लेते हैं। लॉगिंग वृक्षों को काटने, संशोधित करने, परिवहन के लिए एक स्थान पर ले जाने की प्रक्रिया है। यानी कि इसमें लकड़ी काटना, उन्हें संशोधित करना, उनका परिवहन करना और मार्केट तक पहुंचाना, ये आपका लॉगिंग के अंतर्गत आता है। ठीक है, इसमें स्किडिंग, ऑन साइट प्रोसेसिंग तथा ट्रक व अनावृत कारों पर वृक्षों या लॉग को लोड करना शामिल हो सकता है। ठीक है, Logging एक आपूर्ति श्रृंखला का प्रारंभ है जो दुनिया भर में आवास, निर्माण, ऊर्जा, उपभोक्ता, कागज उत्पादों के लिए उपयोग किए जाने वाले विभिन्न उत्पादों के लिए कच्चा माल प्रदान करती है। ठीक है। Logging प्रणाली का उपयोग जंगलों के प्रबंधन, जंगल की आग के जोखिम को कम करने तथा पारिस्थितिकी तंत्र के कार्यों को बहाल करने के लिए भी किया जाता है इसका उपयोग। ठीक है। वानिकी में Logging शब्द का प्रयोग कभी-कभी संकीर्ण रूप से लकड़ी को स्टंप से जंगल के बाहर सामान्यतः एक स्वामित्व या लकड़ी के यार्ड कहीं ले जाने की रसद का वर्णन करने के लिए भी किया जाता है। ठीक है। साधारण उपयोग में हालांकि इस शब्द में वानिकी या सिल्वीकल्चर, ठीक है, सिल्वीकल्चर यानी लकड़ी काम करने का जो अध्ययन है वो किस शास्त्र में किया जाता है या किस विज्ञान में किया जाता है, तो सिल्वीकल्चर में। ठीक है। गतिविधियों की एक श्रृंखला शामिल हो सकती है। अवैध Logging से तात्पर्य है कि कानूनों का उल्लंघन करना। अवैध का मतलब ये होता है कि जब हम कोई काम गैर कानूनी रूप से करते हैं तो वो अवैध ही होता है। तो अगर लकड़ी का काटने का काम हम अवैध तरीके से करेंगे तो गैर कानूनी होगा या कानून का उल्लंघन होगा। करते हुए जब लकड़ी की कटाई, परिवहन, क्रय बिक्री करने से होता है तो कटाई की प्रक्रिया स्वयं अवैध हो सकती है, जिसमें वनों तक पहुंच प्राप्त करने के लिए भ्रष्ट साधनों का उपयोग बिना अनुमति या संरक्षित क्षेत्र से निकासीय संरक्षित प्रजातियों की कटाई या सहमत सीमा से अधिक इमारती लकड़ी का निष्कर्षण करना शामिल है। इसमें तथाकथित लकड़ी माफिया शामिल हो सकते हैं। जैसे दोस्तों आपने एक मूवी आई थी पुष्पा मूवी देखी होगी आपने शायद, उसमें जो चंदन लाल चंदन होता है उसमें लाल चंदन की जो लकड़ी का व्यवसाय है अवैध रूप से किया जाता है। ठीक है, तो उसे ही आप अवैध रूप से लकड़ी काटना कह सकते हैं, जो कि लकड़ी माफियाओं द्वारा किया जाता है। क्लियर कटिंग या ब्लॉक कटिंग को एक प्रकार का Logging माना अनिवार्य नहीं है, बल्कि एक कटाई या वन संवर्धन विधि मानी जाती है। यानी क्लियर कटिंग लकड़ी काटना नहीं है, बल्कि एक ये क्या है, संवर्धन विधि है। उच्चतम मूल्य वाले वृक्षों को काटना तथा कम मूल्य वाले वृक्षों को छोड़ना प्रायः रोगग्रस्त या विकृत पेड़ों को उच्च श्रेणी कहा जाता है। ठीक है, इसे कभी-कभी चयनात्मक Logging भी कहा जाता है। क्लियर कटिंग को कभी-कभी क्या कहते हैं, चयनात्मक Logging भी कहा जाता है। तथा चयन काटने के साथ भ्रमित होता है। प्रबंधन का अभ्यास पेड़ों के अनुपात में कटाई करता है।
इसके बाद है दोस्तों Forestry यानी कि वानिकी। वानिकी मानव तथा पर्यावरणीय लाभों के लिए वनों, वन प्रदेशों तथा संबंधित संसाधनों के निर्माण, प्रबंधन, रोपण, संरक्षण तथा मरम्मत का विज्ञान एवं शिल्प है। तो वानिकी एक प्रकार का विज्ञान है जिसमें क्या क्या चीज़ें शामिल हैं। इसमें मानव और पर्यावरणीय लाभों के लिए भी वनों या वन प्रदेशों तथा संबंधित संसाधनों का निर्माण करना, प्रबंधन करना, रोपण करना, उनका संरक्षण करना या मरम्मत करना, ये सभी विज्ञान आपके Forestry के अंतर्गत आते हैं। ठीक है। वानिकी का कार्य वृक्षारोपण तथा प्राकृतिक परिस्थितियों में किया जाता है। वानिकी के विज्ञान में ऐसे तत्व हैं जो जैविक, भौतिक, सामाजिक, राजनीतिक, प्रबंधीय विज्ञान से संबंधित हैं। ठीक है। आधुनिक वानिकी समानता संस्थाओं की एक विस्तृत श्रृंखला से संबंधित है जिसे बहु उपयोग प्रबंधन के रूप में भी जाना जाता है, जिसमें निम्न शामिल हैं। यानी कि वानिकी के बहु उपयोग प्रबंधन में कौन कौन चीज़ शामिल हैं, जैसे लकड़ी की व्यवस्था, सॉरी इमारती लकड़ी की व्यवस्था करना, ईंधन की लकड़ी की व्यवस्था करना, वन्यजीव आवास की व्यवस्था करना, प्राकृतिक जल गुणवत्ता का प्रबंधन करना, मनोरंजन गतिविधि का प्रबंधन, परिदृश्य एवं सामुदायिक सुरक्षा का ध्यान रखना, रोजगार का सृजन करना, सौंदर्य की दृष्टि से आकर्षक परिदृश्य निर्मित करना, जैव विविधता का प्रबंधन करना, जल संभर प्रबंधन करना, अपरदन का नियंत्रण करना, ये सभी चीज़ें वानिकी के बहु उपयोग के अंतर्गत आती हैं। तो ये आपको याद रखना है। ठीक है। पूर्व औद्योगिक युग यानी कि 1688 से पहले, ठीक है, पूर्व औद्योगिक युग को बर्नर सोम्बर्ट तथा अन्य व्यक्तियों ने लकड़ी के युग के रूप में करार दिया है। यानी कि जब उद्योगों का विकास नहीं हुआ था तो बर्नर सोम्बर्ट महोदय ने तथा अन्य व्यक्तियों ने लकड़ी का युग माना था, क्योंकि लकड़ी एवं जलाऊ लकड़ी ऊर्जा, निर्माण, आवास के लिए बुनियादी संसाधन थे। आधुनिक वानिकी का विकास पूंजीवाद के उदय एक विज्ञान के रूप में अर्थव्यवस्था व भूमि उपयोग तथा संपत्ति की बदलती धारणाओं के साथ निकटता से संबंधित है। रोमन लैटफंडिया बड़े कृषि संपदा रोमन साम्राज्य के लिए आवश्यक लकड़ी की बड़ी आपूर्ति को बनाए रखने में काफ़ी सफल रहे। कौन कौन? रोमन लैटिफंडिया। रोमनों के पतन के साथ बड़े पैमाने पर वनों की कटाई होने लगी। हालांकि पहले से ही 5वीं शताब्दी में एड्रियाटिक तट पर बीजान्टिन रोमाग्ना में भिक्षु ईंधन की लकड़ी तथा भोजन प्रदान करने के लिए पत्थर के देवदार वृक्षारोपण स्थापित करने में सक्षम थे। देवदार दोस्तों एक प्रकार का वृक्ष होता है जो कि शंकुधारी होता है, तो ये आपको याद रखना है। इस प्रकार की स्थायी औपचारिक वानिकी प्रथाओं को 7वीं शताब्दी में विशिगोथ द्वारा विकसित किया गया था। ठीक है, विशिगोथ आपको नाम याद रखना है। जब लकड़ी की बढ़ती कमी का सामना करना पड़ा तो उन्होंने ओक एक प्रकार का वृक्ष है, तथा देवदार के जंगलों के संरक्षण से संबंधित एक कोड स्थापित किया। कोड किसने स्थापित किया था? तो विसिगोथ महोदय ने कोड स्थापित किया। विसिगोथ महोदय ने किस पेड़ों को लेकर के? ओक और देवदार के जंगलों के वृक्षों को लेकर। ठीक है, विभिन्न वन संसाधनों के उपयोग तथा प्रबंधन का चीन में भी एक लंबा इतिहास रहा है, जो हान राजवंश, दोस्तों चीन का एक राजवंश है हान राजवंश, के समय से तथा जमींदारों के अधीन है। जापान में भी इसी प्रकार के दृष्टिकोण का उपयोग किया गया था। इस विवाद में इस विषय में बाद में इस विषय में बाद में एक मिंग वंश आया। पहले कौन सा था? हान राजवंश, फिर आया कौन सा? मिंग राजवंश के चीनी विद्वान की 1662, सॉरी यहाँ पे 1600 होगा, 1662-63 ने भी लिखा है, यानी कि अपनी पुस्तक में इन्होंने भी कुछ वानिकी के बारे में लिखा है। यूरोप में मध्ययुगीन तथा प्रारंभिक आधुनिक समय में भूमि उपयोग के अधिकारों ने विभिन्न उपभोगकर्ताओं को जंगलों एवं चारागाहों तक पहुंचने की अनुमति प्रदान की। कॉमन्स, ये जर्मन आलमेंडे, ठीक है, की धारणा आम भूमि के अंतर्निहित पारस्परिक कानूनी शब्द को संदर्भित करती है। संलग्न निजी संपत्ति का विचार आधुनिक काल में आया। हालांकि शिकार के अधिकांश अधिकारों को कुलीन वर्ग, कुलीन वर्ग का मतलब होता है दोस्तों जो पूंजीपति वर्ग था, ठीक है, के सदस्यों द्वारा बरकरार रखा गया था, या जो कि लोमड़ी के शिकार जैसे मनोरंजन के लिए सामान्य भूमि तक पहुंचने तथा उपयोग करने के लिए कुलीनता के अधिकार को संरक्षित करते थे। ठीक है, लकड़ी के प्रकार तथा उनकी विशेषताएं देख लेते हैं। Types of lumber and their characteristic. लकड़ी के सामान्य प्रकारों तथा उनकी विशेषताओं की सूची निम्नलिखित है। जैसे मुलायम लकड़ी कौन कौन सी है? Pine wood, fir wood, red wood, cedar wood, hemlock की लकड़ी, ये पूर्वी और पश्चिमी है। ठीक है, यानी कि ये आपकी, ये जो वृक्ष हैं आपके, ये मुलायम लकड़ी के हैं। कठोर लकड़ी में अगर देखा जाए तो बलसा की लकड़ी, ओक चूड़, ठीक है, मेपल की लकड़ी कठोर और मुलायम दोनों होती है, अखरोट की लकड़ी, ऐश वुड और चिनार की लकड़ी, ये कठोर होती हैं। ठीक है, भारत में अगर लकड़ी काटना देखें अगर हम, तो lumbering in India तो पहले तो आपको यही याद रखना है कि भारतीय वानिकी का पिता किसे कहते हैं, तो डेट्रीच बैड्रीस को माना जाता है। ठीक है, भारत में वानिकी के पिता डेट्रीच बैड्रीस माने जाते हैं। भारतीय वन सर्वेक्षण द्वारा प्रकाशित वन स्थिति रिपोर्ट 2011, ये नवीनतम उपलब्ध अनुमान है, के अनुसार ये मांग का केवल 6.4% लगभग 3.17 मिलियन क्यूबिक मीटर योगदान देता है। यानी कि जो वानिकी है वह मांग को पूरा नहीं कर पाती है। ठीक है, हमारे देश की जो वानिकी है। वनों के बाहर वृक्ष TOF कृषि वानिकी सहित प्राकृतिक दिनों की तुलना में लकड़ी की मांग को बहुत अधिक पूरा कर रहे हैं। ठीक है, विशेषज्ञों के अनुसार लकड़ी आधारित पैनल उत्पादों जैसे प्लाईवुड, पार्टिकल बोर्ड तथा फाइबर बोर्ड की वार्षिक मांग 3.4 मिलियन क्यूबिक मीटर के उत्पादन की तुलना में 8 मिलियन क्यूबिक मीटर है। ठीक है, हालांकि भारतीय लकड़ी आधारित उत्पाद उद्योग के अंदर उपभोग आंकड़ों की गणना कठिन है क्योंकि इसका बाजार अत्यधिक असंगठित व अनियमित है। ठीक है, यानी कि भारत में जो लकड़ी काटने का व्यवसाय है उसकी तुलना उसका गणना करना बड़ा कठिन कार्य है, क्योंकि पहली बात तो यह असंगठित है और ये बड़ा भी है। ठीक है, भारतीय वन सर्वेक्षण ने अपनी वन रिपोर्ट 2011 में अनुमान लगाया कि तीन क्षेत्रों जैसे कि मकान निर्माण, फर्नीचर और कृषि उपकरणों में लकड़ी की वार्षिक खपत 33.61 मिलियन घन मीटर है, जिसका गोल लकड़ी समतुल्य यानी कि RWE 48 million है। अन्य फाइबर तथा 11.16 मिलियन घन मीटर सौन लकड़ी एवं पैनल लकड़ी। वन विकास निगम SDCS one विभागों के उत्पादन व वाणिज्यिक विंग 1970 में राष्ट्रीय कृषि आयोग की सिफारिश के आधार पर 1970 के दशक में स्थापित किए गए थे। जबकि वन विकास निगम कुछ राज्यों में प्राकृतिक वनों को वृक्षारोपण में बदलने के लिए वन भूमि के बड़े भाग को पट्टे पर देता है। ठीक है, अन्य में वन विकास निगम फसल एवं निर्धारित वन भूमि में लकड़ी का विपणन शामिल है। फिर भी FDCS Bharat के कुल लकड़ी उत्पादन का 5% से भी कम उत्पादन करता है। ठीक है, सालाना 1.97 मिलियन घन लकड़ी।
SDCS द्वारा लगभग 1 मिलियन हेक्टेयर क्षेत्र में वृक्षारोपण भी किया गया है, जिसमें मुख्य रूप से सागौन और नीलगिरी के बागान शामिल हैं। विज्ञान एवं पर्यावरण केंद्र यानी CSE के विश्लेषण के अनुसार वन विकास निगम द्वारा लकड़ी का औसत वार्षिक उत्पादन 1.97 मिलियन मीटर है। वनों की उत्पादकता बढ़ाने के ADCS के मूल उद्देश्य के बावजूद उनकी भूमि से प्रति हेक्टेयर उत्पादन 0.77 घन मीटर प्रति हेक्टेयर प्रति वर्ष, जबकि TOF प्रति वर्ष लगभग 3.06 घन मीटर प्रति हेक्टेयर उत्पादन कर रहे हैं। ठीक है। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद एवं केंद्रीय कृषि वानिकी अनुसंधान संस्थान झांसी, ठीक है, के आंकड़ों से पता चलता है कि कृषि वानिकी फलों, फाइबर, औषधि तथा ईंधन की लकड़ी के लिए घरों को निर्वाह आवश्यकताओं को पूरा करने के अतिरिक्त ईंधन की लकड़ी की लगभग आधी, छोटी लकड़ी की 2/3, प्लाईवुड की 70 से 80%, पेपर पल्स के लिए कच्चे माल का 60% तथा पशुओं के हरे चारे की आवश्यकता का 9 से 11% के मध्य मांग को पूरा करती है। ठीक है। जिले लेखा में देश में सॉफ्ट लकड़ी के उत्पादन का 80% भाग है तथा इस क्षेत्र में स्थापित 5000 से अधिक छोटी, मध्यम और बड़ी लकड़ी आधारित इकाइयों के माध्यम से देश में लगभग 50% प्लाईवुड का उत्पादन करता है। स्थिति इतनी खराब है कि किसान जो पहले 2012 में चिनार के पेड़ों की बिक्री से 15,000 प्रति टन आय अर्जित करते थे, 2016 में 5,000 प्रति टन भी नहीं कमा पाए। यानी कि इस काम में लगातार किसानों को ह्रास होता चला गया। समय आ गया है कि देश में लकड़ी के उत्पादन से जुड़ी समस्याओं की पहचान की जाए तथा लकड़ी की बढ़ती मांगों को पूरा करने के लिए तीव्रता से कदम उठाए जाएं। वानिकी नीतियों को किसानों के अनुकूल बनाने की आवश्यकता है ताकि वे पुरातन कराधान प्रणालियों एवं लकड़ी पारगमन नियमों को हटाकर साथ ही एक प्रभावी न्यूनतम समर्थन मूल्य व्यवस्था प्रारंभ करके परेशानी मुक्त लकड़ी का उत्पादन कर सकें। ठीक है दोस्तों, न्यूनतम समर्थन मूल्य का मतलब होता है कि एक फसल को एक न्यूनतम मूल्य दिया जाता है सरकार के द्वारा कि इस कीमत से अगर कम पर बाज़ार में कोई चीज़ आप बेच रहे हो, ठीक है, तो उसके लिए सरकार समर्थन मूल्य देती है कि इस कीमत पर भी हम आपकी फसल को खरीदेंगे।
लकड़ी के बाज़ारों में निजी खिलाड़ियों यानी कि जो निजी व्यक्ति हैं के एकाधिकार को समाप्त करने के लिए अधिक सरकारी स्वामित्व वाली लकड़ी प्रसंस्करण मिलों की स्थापना की आवश्यकता है। ठीक है, इसके अतिरिक्त सरकार को यह अनुभव करना चाहिए कि लकड़ी का उत्पादन करने के लिए प्रचुर मात्रा में भूमि विद्यमान है, यानी कि बड़ी मात्रा में हमारे देश में खाली भूमि पड़ी हुई है जहां पर हम वृक्षों का उत्पादन करके लकड़ी का उत्पादन कर सकते हैं। भूमि उपयोग के आंकड़े बताते हैं कि 12.6 मिलियन हेक्टेयर कृषि योग्य बंजर भूमि तथा 24.58 मिलियन हेक्टेयर परती भूमि की उपलब्धता है, जिसका उपयोग कृषि वानिकी या कृषि वानिकी क्षेत्र में उत्पादन बढ़ाने के लिए किया जा सकता है। ठीक है दोस्तों, 21 मार्च को वानिकी दिवस मनाया जाता है, ये भी आपको याद रखना है, जो कि अभी मनाया गया है। 21 मार्च को वानिकी दिवस मनाया जाता है, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। और 22 मार्च को विश्व जल दिवस मनाया जाता है। ठीक है दोस्तों, तो आज की वीडियो में दोस्तों यही तक बात करते हैं। आज हमने आपसे लकड़ी काटना, वानिकी, लॉगिंग के बारे में बात की, लकड़ी के कितने प्रकार हैं, लकड़ी की क्या आवश्यकताएं हैं, इसके बारे में भी हमने बात की आपसे। ठीक है, और वानिकी का बहु उपयोग प्रबंधन के रूप में क्या क्या चीज़ें शामिल हैं, ये भी हमने देखा। तो दोस्तों आज हम यहीं तक बात करते हैं। इस वीडियो का जो लिंक है आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और पहले कमेंट में PDF का लिंक मिल जाएगा, जहां से डाउनलोड करके आराम से आप पढ़ सकते हैं। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार। आप प्रसन्न रहिए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और लगातार सीखते रहिए। ठीक है दोस्तों, नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद दोस्तों।